चल रहा है 2024 और इस टाइम पे स्मार्ट वॉच मतलब एक्चुअल स्मार्ट वॉच फायरबोल्ट की ड्रीम वॉच आई थी थोड़े दिन पहले AndroidSmartwatch थी वो प्रॉपर एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम था उसके अंदर, लेकिन थोड़ी बहुत कमियाँ थी, जैसे App Support नहीं था मतलब स्टैंड अलोन वॉच थी अपने आप में, आप उसको स्मार्टफ़ोन से कनेक्ट नहीं कर पाते थे, और एंड्रॉइड 8 था उसके अंदर नेविगेशन वगैरह प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा था, काफ़ी दिक्कतें थी उस वॉच के अंदर, लेकिन फायरबोल्ट ने नई वॉच लॉन्च कर दी अपनी ओरेकल करके, और ये भी AndroidSmartwatch है एप्पल लुक में स्मार्ट वॉच है, और इसके अंदर एंड्रॉइड डाल दिया। भाई साहब, ये ज़्यादा कंट्रोवर्शियल मामला नहीं हो गया। तो भाई, इस वॉच के अंदर हमारे को एंड्रॉइड 10 मिलता है और इसके अंदर नेविगेशन भी ठीक हो गई है प्लस App Support भी हमारे को मिलता है। मतलब स्टैंड अलोन डिवाइस तो है ही अभी भी सिम वगैरह डाल के आप चला सकते हो। प्लस स्मार्टफ़ोन के साथ कनेक्ट करके भी चला सकते हो मतलब फ़ोन की कॉल्स और मैसेजेस वगैरह आपके वॉच पे दिखाई देंगे। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ इसके अंदर भी कमियाँ हैं, जो ऑब्वियसली धीरे धीरे करके इंप्रूव होगी। लेकिन इस वीडियो में हम सारा कवर करेंगे। और भाई, यहाँ पे मिल जाता है हमारा कुछ ऐसा बॉक्स यहाँ पे एंड्रॉइड लिखा है और यहाँ पे लिखा है टिक्स विद फायर ओएस यानी कि फायर बोल्ट का जो अपना फायर ओएस है, उसके मिश्रण के साथ इन्होंने तैयार करी है वॉच। और यहाँ पे बॉक्स खोलेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमारे को स्ट्रैप मिल जाएगी और ये आ जाती है हमारी वॉच। और वॉच के ऊपर एक चीज़ मेरे को सही लगी, स्क्रीन गार्ड प्री अप्लाइड है इसके ऊपर, और एक मिल जाएगी पोगो पिन वाली चार्जिंग केबल। एंड यहाँ पे हमारे को एक्स्ट्रा कागजात जैसे बोल्ट प्ले आपकी मेंबरशिप हो जाएगा। और कह रहे भैया सिक्सटी मिनट चार्ज कर लेना अपनी वॉच को यूज़ करने से पहले। और यहाँ पे 3.7 वोल्ट 5 वोल्ट वाला अडाप्टर यूज़ करना है, उससे ऊपर नहीं, यानी कि 5 वॉट तक का ही अडाप्टर आप इस पे यूज़ करना या 10 वॉट तक का भी कर सकते हो, उससे ऊपर मत जाना तो खराब होने के चांसेस हो सकते हैं, मतलब पहले इसलिए वार्निंग है। और यहाँ पे बुक माई शो का वाउचर मिल जाएगा, अगर स्कैन करना हो तो कर सकते हो आप, और एक वारंटी से शरंटी वाला कार्ड। और यहाँ पे वॉच ऑन करते हमारे को मिल जाएगा सबसे पहले फायरबोल्ट लिखा हुआ, और एंड्रॉइड की एनिमेशन यहाँ पे हमारे को मिल जाती है क्योंकि हमारी एंड्रॉइड वाली स्मार्ट वॉच है। एंड वॉच की बिल्ड क्वालिटी से शुरुआत कर लेते हैं। पूरी की पूरी मेटल फ्रेम में हमारे को वॉच मिलती है, यहाँ पे एकदम बढ़िया बिल्ड क्वालिटी हमारे को मिलेगी। सिलिकॉन की स्ट्रैप यहाँ पे मिल जाती है, पीछे से कुछ ऐसी वॉच है हमारी, और वायरलेस चार्जिंग के साथ नहीं आती। यहाँ पे पोगो पिन आप देख सकते हो सेपरेटेड दे रखा है। AppleWatchUltra वायरलेस वाला वो पैड वैड होता है ना, वो इसके अंदर नहीं है। और यहाँ पे हमारे को दो बटन मिल जाएँगे, एक ही हमारा क्राउन है, और ये क्राउन में ना वो कड़कड़ कड़कड़ की जो रोटेशन होती है ना वो नहीं है, बट ये क्राउन हमारा वर्क करता है, जैसे मेन्यू वगैरह स्क्रॉल करना और बाकी जगह कुछ आपको यूज़ करना हो। और एक हमारे को ये वाला बटन मिल जाएगा जो हमारा होम बटन है, मतलब कुछ भी आप यूज़ कर रहे होंगे यहाँ से आप होम पे आ सकते हो, और इसी से ही वॉच आप लॉक भी कर सकते हो। और इधर हमारा को एक स्पीकर मिल जाएगा, और ये जो ऑरेंज वाला हिसाब किताब है ये बटन नहीं है, ये हमारी सिम ट्रे है। और ये तो हमारी ग्रे स्ट्रैप के साथ है, इसके अंदर हमारे को एट कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसके अंदर हमारे को चेन वाला ऑप्शन भी मिलता है। ये सिलिकॉन स्ट्रैप लेना हो या चेन वाला लेना हो वो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। और ये वॉच आती है कोर्टेक्स क्वाड कोर सीपीयू के साथ, एंड 16 जीबी इंटरनल स्टोरेज है इसके अंदर, 2 जीबी हमारे को रैम मिल जाएगी, 2.4 गीगाहर्ट्ज वाला वाईफाई इसके अंदर है, यानी कि डुअल बैंड वाईफाई जो हमारा 5 गीगाहर्ट्ज वाला होता है ना वो आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे, सिर्फ़ 2.4 गीगाहर्ट्ज वाला आप कनेक्ट कर पाओगे। एंड ब्लूटूथ भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा, कोई भी डिवाइस वगैरह कनेक्ट करनी हो, टीडब्ल्यूएस वगैरह कनेक्ट करनी हो वॉच से, वो आप यहाँ पे कर सकते हो। ब्लूटूथ का वर्जन मेंशन नहीं है। एंड ये वॉच हमारी IP67 rated है, तो पानी वानी के थोड़े बहुत छींटे लग जाए, पानी में थोड़ी बहुत भीग जाए तो बच जाएगी, ज्यादा मत भिगा देना क्योंकि इसको स्मार्टफोन की तरह ही आप ट्रीट करो, क्योंकि ये मिनी फोन ही है हमारा, तो खराब होने के चांसेस हो सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना। और इस वॉच के अंदर हमारे को 1.96 इंच की एलसीडी Display हमारे को इसके अंदर मिलती है, एंड इसका रेजोल्यूशन 320 बाई है, 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ ही आती है। और भाई 60 हर्ट्ज जैसे कि मेंशन करा है, 60 हर्ट्ज है, जैसे कि हम स्मार्टफोन वगैरह यूज करते हैं और जैसे वॉच आप देख सकते हो अच्छी खासी स्मूथनेस हमारे को मिलेगी, कोई वेबसाइट वगैरह स्क्रॉल करनी हो या इसका मेन्यू वगैरह स्क्रॉल करना हो। और ये वॉच आती है 600 निट्स की ब्राइटनेस के साथ और ब्राइटनेस अच्छी है, मतलब इंडोर आप यूज करते हो कोई दिक्कत नहीं है, इवन आउटडोर आप यूज करोगे ना फुल ब्राइटनेस पे तो 600 निट्स में मतलब बढ़िया यूजेबल रहती है वॉच। लेकिन एक दिक्कत है यहाँ पे जो लास्ट वॉच में भी थी, ऑटोमेटिक ब्राइटनेस का कोई सेंसर नहीं है इसके अंदर, आपको ब्राइटनेस मैनुअली कंट्रोल करनी पड़ेगी ज्यादा या कम, यानी कि आप आउटडोर में गए तो खुद ही ब्राइट हो गई और खुद ही लो हो गई, वो इसके अंदर नहीं मिलेगा। और अगर टच की बात करते हैं तो टच बढ़िया है चलाने में, जैसे मैं कैलकुलेटर वगैरह चला के देख रहा था, अच्छी खासी बड़ी कीज हमारे को मिलती है, डायल पैड पे नंबर वगैरह डायल करना हो काफी प्रिसाइजली डायल हो जाता है। और जैसे कि एंड्रॉइड वॉच है तो फुल साइज का कीबोर्ड जैसे स्क्रीन पे आता है ना, तो उसे चलाना थोड़ा सा मतलब टिपिकल हो जाता है, क्योंकि हमारी उंगलियां बड़ी बड़ी हैं, इसके अंदर आता है छोटा छोटा सा, तो अगर आप प्रिसाइजली टैप करोगे तो हो जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट यस थोड़ा बहुत इधर उधर होगा तो एक्स्ट्रा वर्ड्स टाइप हो जाते हैं, वो दिक्कत छोटी स्क्रीन में तो देखो भाई रहेगी। बाकी Display के कलर्स वगैरह हमारे को यहाँ पे बढ़िया मिलते हैं, जैसे आप एप्लीकेशन के कलर्स देख सकते हो या यूट्यूब पे कोई वीडियो वगैरह भी हम देखते हैं, मतलब अच्छी खासी ब्राइट भी है Display और कलर्स वगैरह के मामले में भी पंची कलर्स हमारे को मिलते हैं, जैसे रेड्स हैं, ग्रीन्स हैं, बहुत ही अच्छे दिखाई देते हैं। एंड यस इस वॉच के अंदर भी हमारे को सिंगल टच ही मिलता है, जैसे लास्ट वाली वॉच में भी सिंगल टच था। ग्लो हॉकी हम गेम इसके अंदर खेल के देख रहे थे तो एक बंदा उंगली रखता है स्क्रीन पे तो दूसरा बंदा उस उंगली से नहीं चला सकता, तो एक ही उंगली से यूज होने वाली Display इसकी, मल्टीपल फिंगर्स आप यूज नहीं कर पाओगे। जैसे फ्रूट निंजा खेलने का मन है, दोनों उंगली से फ्रूट काटने हैं, तो नहीं, एक ही उंगली काम करेगी, एक बारी में एक ही उंगली रजिस्टर कर पाती है वॉच। एंड यस जैसे कि ये मिनी फोन है तो भाई Battery बहुत मैटर करती है। 700 mAh की Battery इस छोटी सी वॉच के अंदर डाल रखी है, जो कि एक बहुत बड़ी चीज है। लेकिन 700 mAh एक स्मार्टफोन के हिसाब से आप जज करो तो वो इतना ज्यादा नहीं है। अगर हम इसको तगड़ा यूज करते हैं ना, जैसे एप्लीकेशन चल रही है, एप्लीकेशन के अंदर फॉर एग्जांपल हमारा GPS यूज हो रहा है, हम गाने भी चला रहे हैं, यूट्यूब चला रहे हैं, तो भाई Battery बैकअप इतना ज्यादा नहीं है, ज्यादा ज्यादा तीन से चार घंटे का Battery बैकअप ये दे पाती है। लेकिन अगर आप बेसिक यूसेज करोगे ना, जैसे कॉल वॉल वाला काम कर लिया, नॉर्मल आपने वॉच यूज करी और हाथ में बंधी हुई है, ज्यादा इसके अंदर आप तिगड़म नहीं कर रहे हो, तब जाके इसका Battery बैकअप हमारे को आठ से दस घंटे का या ज्यादा ज्यादा पंद्रह घंटे का मिल जाएगा। कैसे? क्योंकि इसके अंदर पावर सेविंग मोड भी है, अगर आप वो लगा दोगे तो और चीजें थोड़ी डिफरेंट तरीके से चलती है। तो Battery बैकअप डिपेंड करता है user to user. And mini phone के हिसाब से अगर जज करते हैं तो Battery बैकअप से ज्यादा उम्मीदें नहीं कर पाओगे, क्योंकि भैया एक सीपीयू लगा रखा है इसके अंदर, फिर रैम रोम सारी चीजें, उनको चलने में देखो पावर तो लगती है। और फायरबोल्ट ड्रीम वॉच के लिए ना बहुत लोगों ने बोला कि भैया वॉच ना गर्म हो रही है और मतलब कि हीटिंग इशू है इसके अंदर, ये है वो है। भाई थोड़ा सा थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने वाली बात है, एक स्मार्टफोन जो होता है नॉर्मली एंड्रॉइड स्मार्टफोन इतना बड़ा होता है और वो सारा इतनी सी वॉच में फिट कर दिया, फिर ये एप्लीकेशन भी चलवा पा रही है, सिम भी चल रहा है इसके अंदर, नेटवर्क में भी हमारी मशीन काफी यूज होती है, तो देखो गर्म तो होगी और गर्म ये भी हो रही है डिपेंडिंग अपॉन your usage. ज्यादा एक्सट्रीम यूज करते हो तो अच्छी खासी गर्म हो जाती है, बेसिक यूज करते हो, नॉर्मल एप्स वगैरह चलाते हो, तब कोई ऐसा हीटिंग का इशू मेरे को नहीं आया। और अब यहाँ पे हमारे को फायरबोल्ट ऐप भी मिल जाएगी जो आप एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर डाल सकते हो, ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी वॉच कनेक्टेड है, उसका Battery बैकअप दिख जाएगा। और फाइंड इक्विपमेंट जैसे हम दबाते हैं तो वॉच हमारी यहाँ पे रिंग होने लग जाती है।
एप्पल वाली ट्यून बज रही है एंड्रॉइड वॉच में। और यहाँ पे रिमोट फोटो का ऑप्शन अब हमारे को मिल जाता है, जिससे कि हम फोटोज वगैरह क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे वॉच में जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पे हमारी फोटो खिंच जाएगी इसके ऐप के अंदर और ये फोटो जाके हमारी गैलरी में सेव हो जाती है। उसके अलावा कॉल नोटिफिकेशन हो गया, एसएमएस नोटिफिकेशन हो गया, एंड कौन कौन सी ऐप का नोटिफिकेशन हमारे को चाहिए वो सब यहाँ पे आप टॉगल कर सकते हो। बेसिकली ये पहले से ही दिखाता है इसके अंदर। और यहाँ पे अदर अगर आप ऑन कर दोगे ना तो सारी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन आपको आपकी वॉच पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जो हमारी वॉच से सिंक हो जाता है ये। और हार्ट रेट, सेंसर्स, बाकी सारी चीजें कैसी हैं वो सब अभी मैं आगे कवर करता हूँ। उसके अलावा हेल्थ का एक टैब मिल जाता है, जिसके अंदर वॉच का सारा डेटा सिंक हो जाएगा। स्पोर्ट्स का एक टैब मिल जाएगा, देन डिवाइस में आपको दिखाई चुका हूं। और एक माइंड टैब है जिसके अंदर आप अपनी प्रोफाइल मैनेज कर सकते हो। और हाँ, एक चीज, कॉल नोटिफिकेशन है, मैसेज नोटिफिकेशन है। यहाँ पे हमारी वॉच फोन से कनेक्ट तो होती है लेकिन कॉलिंग नहीं कर पाओगे, कॉलिंग सिम से ही होगी। और अगर वॉच के UI की बात करते हैं तो वॉच के अंदर हमारे को एंड्रॉइड वर्जन 10 यहाँ पे मिल जाएगा। और वॉच का UI कुछ इस तरीके से है, जैसे यहाँ पे होम स्क्रीन मिल जाएगी। और यहाँ से राइट स्वाइप अगर हम करेंगे तो वॉच के फेसेस हमारे को मिल जाएंगे जो इसके अंदर बाय डिफॉल्ट डल के आ रखे हैं। एंड यहाँ पे कैसा भी वॉच फेस आप लगा सकते हो, काफी इंटरेस्टिंग वॉच फेसेस मिल जाते हैं। और यहाँ पे हमारे को ना स्वाइप करते करते मोर वॉच फेसेस का ऑप्शन भी मिलता है। इसके अंदर हमारे को काफी वॉच फेसेस मिल जाते हैं। ज्यादा वैरायटी तो नहीं है, लिमिटेड से ही है, पांच सात दस एक्स्ट्रा डायल दिखा रहा है जो आप अपनी वॉच के ऊपर लगा सकते हो। एंड यहाँ पे कस्टम डायल का ऑप्शन भी है, जिसके अंदर अपनी गैलरी से अपनी कोई फोटो लगानी हो या कुछ भी आपको लगाना हो, उससे अपना वॉच फेस आप बना सकते हो। बाकी स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पे wifi, Bluetooth, battery percentage, watch ringing करनी है, कुछ करना है। जैसे एंड्रॉइड के अंदर होता है ना डिफरेंट, जैसे पिछली वॉच के अंदर स्वाइप डाउन कर सकते थे ऊपर से, जैसा एंड्रॉइड का सिस्टम होता है, इसके अंदर कुछ इस तरीके का है। सारे बेसिक फीचर्स यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे फायर ओएस के अंदर इनका होता है ना, वैसा सिस्टम इन्होंने दे रखा है। और बाकी यहाँ पे लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो हमारा मेन्यू आ जाएगा। और यहाँ पे मेन्यू में आप देख सकते हो सारी ऐप्स वगैरह मैंने इंस्टॉल कर रखी है। यहाँ पे डबल टैप इस बटन को करेंगे तो हमारा मेन्यू का स्टाइल चेंज हो जाता है। और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे हमारे को एप्पल वाला स्टाइल भी मिल जाता है। और एप्पल वाला स्टाइल मेरे को थोड़ा सा लैगी लगा, लेकिन जो दूसरे वाले हैं वो काफी स्मूथ चलते हैं, प्रॉपर सिक्सटी हर्ट्ज वाले ना। और बाकी सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो हमारे को यहाँ पे सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे वाईफाई का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप वाईफाई कनेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा ब्लूटूथ हो गया, वाईफाई हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि काफी सही चीज है। इसमें सिम आप डालोगे तो दूसरे फोन्स वगैरह आप कनेक्ट कर पाओगे वाईफाई हॉटस्पॉट के थ्रू। और लोकेशन ऑप्शन है, वायरलेस अपडेट यानी कि कोई वॉच में अपडेट वगैरह आएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। एंड उसके अलावा ब्राइटनेस हो गया, स्क्रीन टाइम आउट आप सेट कर सकते हो। और हाँ, एक चीज मैं आपको बता दूं, कोई भी ऑलवेज ऑन Display का ऑप्शन नहीं है इसके अंदर, सिर्फ यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट आप सेटअप कर सकते हो। और थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस का साइज कैसा रखना है वो यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हैं, स्मॉलर, स्मॉल, डिफॉल्ट वगैरह। उसके अलावा लैंग्वेज हो गया, इनपुट मेथड हो गया, एप्लीकेशन का व्यू भी आप यहाँ से चेंज कर पाओगे, जो वहां से डबल टैप करके दिखा रहा था ना मैं। और उसके अलावा साउंड के ऑप्शन है, डेट एंड टाइम, पासवर्ड लगा सकते हो, एसओएस हो गया, battery, application, reboot, factory reset, बाकी सारे बेसिक ऑप्शंस ही हैं। और अगर वॉच के UI की परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो थोड़े बहुत माइनर लैग्स हमारे को यहाँ पे मिलते हैं। जैसे कोई एप्लीकेशन वगैरह हम ओपन करते हैं, कोई कोई एप्लीकेशन तो एकदम ओपन हो जाती है, बट किसी किसी एप्लीकेशन में खुलने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे कि हमारे को इसके अंदर भाई टू जीबी ही रैम मिलती है। और यहाँ पे रैम मैनेजमेंट भी ठीक ठीक है। जैसे एक एप्लीकेशन खोलते हैं और अगर दूसरी खोलेंगे ना तो बैकग्राउंड में इतनी देर तक ऐप चल नहीं पाती, मतलब एप्लीकेशन किल हो जाती है इसके अंदर। कोई हल्की एप्लीकेशन हो गई तो ज्यादा ज्यादा दो चल जाएंगी, उससे ऊपर नहीं। और जैसे कि हमारी एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच है तो एंड्रॉइड एप्लीकेशंस क्या क्या डाल सकते हैं, क्या क्या Use Cases हो सकते हैं, मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ। बाकी तो भाई एंड्रॉइड में जो जो हम सब कर सकते हैं वो इस वॉच में भी हो जाएगा। सबसे पहले सोशल मीडिया, इसके अंदर हमने फेसबुक चलाया, फेसबुक प्रॉपरली चल रहा था, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा बहुत लैग वैग होता है क्योंकि फेसबुक अब काफी हैवी एप्लीकेशन हो चुकी है पहले के कंपैरिजन में। और इंस्टाग्राम मैं इसके अंदर चला के देख रहा था, इंस्टाग्राम भाई प्रॉपरली नहीं चला इसके अंदर। इंस्टाग्राम के अंदर जैसे प्रॉपरली हम स्क्रॉल वगैरह करते हैं तो कुछ भी लोड नहीं होता, रील्स वगैरह लोड नहीं होती और यहाँ पे सिंगल इमेज ही बन के आती है। फिर मैंने इंस्टाग्राम लाइट इसके अंदर डाला, इंस्टाग्राम लाइट के अंदर प्रॉपरली सब कुछ चल रहा था, जैसे रील्स वगैरह भी चल रही थी, सब कुछ है। लेकिन एक चीज मैंने वहां पे भी नोटिस करी कि प्रॉपर ऑप्टिमाइज नहीं है। जैसे रील्स में ना टच कभी कभी तो बिल्कुल प्रॉपरली चलता है, कभी कभी रील स्क्रॉल ही नहीं होती है। वहां पे मतलब मल्टीपल टाइम हमारे को स्वाइप करना पड़ता है तब जाके रील हमारी स्क्रॉल होती है। उसके अलावा व्हाट्सएप वगैरह आपको चलाना हो आप इसके ऊपर आराम से चला सकते हो। और इसके अपने UI के अंदर ना कीबोर्ड काफी सही खुलता है। जैसे वाईफाई का पासवर्ड डालना हो हमारे को, यहाँ पे जैसे पासवर्ड पर टैप करेंगे ना तो कुछ इस तरीके का कीबोर्ड खुलेगा। जैसे यहाँ पे नंबर्स आ रहे हैं, अगर हम वन टू थ्री को टैप करते हैं तो हमारी ए बी सी डी कुछ इस तरीके से आती है। काफी बड़ी बड़ी कीज आ जाती है जिससे आप प्रॉपरली टाइप कर पाओगे, कोई भी आपको अगर अल्फाबेट टाइप करना हो। लेकिन अगर ब्राउजर के अंदर आप या फिर एंड्रॉइड के किसी ऐप के अंदर अगर आप कीबोर्ड खोलोगे तो नॉर्मल एंड्रॉइड वाला ही कीबोर्ड खुलेगा जैसे स्मार्टफोन में खुलता है। और इस वॉच के अंदर हमारे को असिस्टेंट भी मिल जाएगा, जिसको अगर आप टैप करते हो तो यहाँ पे हमारा गूगल असिस्टेंट खुल जाता है और जो आप इसको बोलोगे वो देखो जो मैं बोल रहा हूँ वो ये सुन रहा है। और जैसे कि मैं बता रहा था थोड़ी सी अनऑप्टिमाइज है, तो जैसे अभी यहाँ पे हमारा असिस्टेंट चल रहा था तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो स्टॉप हो गया, तो हमारे को दोबारा से चलाना पड़ेगा उसको प्रॉपरली चलाने के लिए। तो थोड़े बहुत लैग्स और स्टटर्स वगैरह यहाँ पे हमारे को मिलते हैं। और अगर आपको ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करना हो तो यहाँ पे जोमैटो हमने इसके अंदर डाला है, ब्लिंकिट हमने इसके अंदर डाला है। और ये वाली एप्लीकेशन ना थोड़ी सी हैवियर साइड है तो ये थोड़ी सी लैग होके चलती है। जैसे अगर आप जोमैटो खोलते हो तो उसको ना प्रॉपरली मेन पेज तक आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है जो आप यूज कर पाओगे। मतलब वो स्मार्टफोन वाला स्मूथ एक्सपीरियंस तो नहीं मिलेगा, बट यस कभी आपको चलाना हो तो वॉच पे चला सकते हो कभी। और YouTube पे कोई वीडियो वगैरह देखनी हो YouTube आप इसके अंदर चला सकते हो। यहाँ पे YouTube चलाने में मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन एक सबसे बड़ी दिक्कत है स्मार्ट वॉच के अंदर, वो है वॉल्यूम कंट्रोल की। पहले वाली जो ड्रीम वॉच थी ना उसमें वॉल्यूम कंट्रोल हम कहीं पे भी वॉच में कर पाते थे, लेकिन इसके अंदर वॉल्यूम कंट्रोल का फीचर इसके फायर ओएस के हिसाब से थोड़ा सा मतलब पैच हो रखा है जो हर जगह नहीं चलता। यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम कंट्रोल करने के लिए इसकी वॉच की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा और सेटिंग्स में जाके साउंड सेटिंग्स में आप जाओगे तो यहाँ पे आप मीडिया की वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद आपको अपने यूट्यूब में या कोई भी ऐप आप यूज कर रहे हो, स्पॉटिफाई वगैरह कर रहे हो, वहां पे फिर आप उसी वॉल्यूम में सुन पाओगे। अगर आपको लगेगा कि वॉल्यूम कम है तो फिर से सेटिंग में आगे वॉल्यूम बढ़ानी पड़ेगी, फिर ऐप में जाना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा टीडीएस प्रोसेस है। मेरे हिसाब से कोई सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट करना पड़ेगा इनको, जिससे हम वॉच के किसी भी एरिया में अपने क्राउन से या किसी भी चीज से वॉल्यूम कम ज्यादा कर पाए किसी शॉर्टकट से। ये मेरे को एक मतलब एक अच्छा खासा ड्रॉबैक, मतलब मेजर ड्रॉबैक लगा एक स्मार्टफोन मिनी फोन के हिसाब से। और उसके अलावा ब्राउजर यहाँ पे हमारे को मिल जाता है, इंटरनेट वगैरह ब्राउज करना हो आपको छोटी सी स्क्रीन में इतना यूजेबल तो नहीं रहता, बट यस आप कर पाओगे। इसके अंदर प्ले स्टोर हमारे को मिलता है, सारी ऐप्स हम डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन मैं देख रहा था अमेजॉन की ऐप इसके अंदर नहीं है, तो अमेजॉन अगर आपका चलाने का मन बने कभी अपनी वॉच के ऊपर तो आपको ब्राउजर में जाकर चलाना पड़ेगा, डेडिकेटेड ऐप नहीं है। एंड अगर कैब वगैरह बुक करनी हो, ओला उबर आप इसके अंदर चला सकते हो। चैट जीपीटी चलाने का मन हो तो चैट जीपीटी की एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वो आप इसके अंदर चला पाओगे। स्टूडेंट्स लोगों के काफी काम आएगी ये।
हाथ पे ही सारा कुछ। बाकी ओटीटी वगैरह आपको वॉच पे यूज करना हो, प्राइम वीडियो मैंने चला के देखा था, प्रॉपर्ली चल जाता है। थोड़े बहुत लैग वैग महसूस होते हैं, बट यस कंटेंट वगैरह आप इसके ऊपर देख पाओगे। नेटफ्लिक्स की ऐप डाउनलोड तो हो गई थी इसके अंदर, लेकिन ऐप जैसे ही मैंने चलाई वहां पे शो कर रहा था कि डिवाइस नॉट कंपैटिबल। और बाकी सारी बेसिक एप्लीकेशन जैसे messaging, dial contacts, music, album, browser, ये सब यहाँ पे हमारे को मिल जाता है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऐप जैसे अलार्म, कैलकुलेटर वगैरह मिल जाएगा, वो भी आप इसके ऊपर प्रॉपरली यूज कर सकते हो। टच वगैरह काफी सही चलता ही है। और ये वॉच हमारी फोर जी एल वॉच है, इसके अंदर आप कोई भी फोर जी सिम चलाओगे प्रॉपरली चलता है। एंड इंटरनेट वगैरह मैं उससे यूज करके देख रहा था, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई। एंड अगर Games की बात करते हैं तो बीजीएमआई यहाँ पे मैंने चला के देखा, इतनी सी स्क्रीन पे भैया क्या ही चलेगा बीजीएमआई, बस ऐप ओपन हो गई थी बट वो प्रॉपरली चल नहीं पाता। बाकी छोटे मोटे Games खेलने हो जैसे टेम्पल रन इसके ऊपर चला के देखा, प्रॉपरली चलता है। एंड इस वॉच के अंदर हमारे को जायरो मिलता है। टेम्पल रन के अंदर जैसे लेफ्ट राइट वॉच को टिल्ट करते हैं ना तो प्लेयर मूव होता है। एंड सबवे सर्फर खेलना हो आराम से खेल सकते हो, कैंडी क्रश हो गया, लूडो हो गई। एंड यस एक और मेजर चीज जो लास्ट वाली वॉच में मेरे को दिक्कत लगी वो लगी थी मैप्स की, उसका GPS प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा था। मतलब हम कोई लोकेशन डालते थे तो वहां पे हम ट्रैवल करते थे तो बीच में स्किप हो जाता था। इस वॉच के अंदर ऐसा नहीं है, इस वॉच के अंदर जैसे हम वॉक भी करते हैं या फिर हम कोई डेस्टिनेशन पे ट्रैवल भी करते हैं तो इसके अंदर रियल टाइम वो दिखाता है। इसके अंदर ऐसा कोई ग्लिच नहीं है कि हाँ भाई सिग्नल आउट हो गया कुछ है, उस चीज में इंप्रूवमेंट है। एंड Health Monitoring के मामले में एच आर मॉनिटरिंग, एसपीओ2 यानी कि oxygen monitoring, sports and pedometer यहाँ पे हमारे को मिल जाता है। और यहाँ पे इसका मैं एसपीओ2 टेस्ट करके देख रहा था, भाई हवा में भी रीडिंग दे देती है वॉच, नॉन लिविंग थिंग पे भी रीडिंग दे देती है, हाथ पे तो दे ही देती है। तो यहाँ पे मैं कहूंगा सेंसर्स वगैरह इतने एक्यूरेट नहीं है। एचआर वगैरह आप नापोगे तो उस पर मैं कहूंगा नहीं कि आप इस वॉच पे रिलाई करो, सेंसर्स के मामले में एक्यूरेट नहीं है।
आपको मिल जाएगी इस वॉच से। बीच बीच में थोड़े बहुत माइक ड्रॉप्स यहाँ पे हमारे को मिलते हैं, मतलब अभी हो रहे हैं या नहीं हो रहे, कमेंट करके कि माइक की क्वालिटी कैसी लगी। थोड़े बहुत ड्रॉप्स हैं जितना मैं यूज करके देखा उसमें मेरे को मिले।
तो ये था पूरा रिव्यू FireBoltt Oracle smart watch का। और ये वॉच आपको फोर ट्रिपल नाइन पे मिल जाएगी। एंड फोर ट्रिपल नाइन के हिसाब से कहूंगा एंड्रॉइड के हिसाब से वॉच ठीक है, स्टिल अभी भी थोड़े बहुत फ्लॉज हैं जो जो मैंने आपको बताया इस वीडियो के अंदर। एंड अगर आपको AndroidSmartwatch लेनी है, बेसिक स्मार्ट वॉच के लिए आप नहीं जाना चाहते, कुछ एक्स्ट्रा करने का मन है तो आप इसको कंसिडर करके चल सकते हो। AppleWatchUltra वाली पूरी लुक यहाँ पे आपको मिल जाएगी, प्लस एंड्रॉइड का तड़का, साथ में App Support इन्होंने डाल दिया है, काफी चीजों में इंप्रूवमेंट करी है। बट यस जहां तक मुझे लगता है कि फ्यूचर में और जो वॉचेस आएंगी उसके अंदर हमारे को और भी ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगी। एंड हो सकता है इसके अंदर भी सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह आके जो जो चीजें मैंने बताई वो सब ठीक हो जाए, क्योंकि जैसे कि एंड्रॉइड है तो अपडेट रोल आउट हो सकते हैं। और आपके क्या थॉट्स है इस वॉच के बारे में मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड यस एक चीज मैं बता दूं, जो फीचर्स एंड्रॉइड वॉच में मैंने आपको दिखाए, अगर आपको उन फीचर्स का कोई काम नहीं है तो आप नॉर्मल स्मार्ट वॉच के लिए भी जा सकते हो। ये थोड़े टेकी लोगों के लिए स्मार्ट वॉच है जिनको मतलब ऐप्स वैप्स गेम वेम ये सब चीजें अपने हथेली पे चाहिए। स्मार्टफोन आपको कैरी नहीं करना, जिम आप जाते हो सिर्फ हाथ में वॉच है, इसी के अंदर सिम डाल लिया, सारा कुछ इसी के अंदर हो जाएगा। तो मतलब मल्टीपल पॉसिबिलिटीज हैं, वो आप फिगर आउट करो कि आपकी क्या नीड है और ये वॉच आपकी फुलफिल करती है नहीं करती। एंड पसंद आए वीडियो तो लाइक मार देना, और इस टाइप का कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन पे ऑल दबा सकते हो। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।